कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल के ऊपर। दोस्तों पहली बार इस चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए और पैसे कमाने का कोई भी मौका आप गंवा ना दो। अगर आपको भी आपके कोई स्टॉक के ऊपर कोई भी क्वेरी पूछना है या कोई भी डाउट है आपको, तो यहाँ पर एवरी वेडनेसडे को एंड सैटरडे या तो संडे को वीक में दो बार हम लाइव सेशन करते हैं। आप यहाँ पर आइए, अपने क्वेश्चन पूछिए, मैं ज़रूर से आप लोगों को गाइड करूँगा। अभी आप लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम में भी जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन में दोनों का लिंक अवेलेबल है, उसके ऊपर क्लिक करते ही आप हमारे साथ जुड़ जाओगे।
सो, गेल का चार्ट यहाँ पर देख रहा हूँ तो वन वे स्टॉक 171 रुपीज़ से लेके 127 रुपीज़ का डाउनफॉल हमें देखने को मिला हुआ है। ये स्टॉक आपको बहुत ही लोअर लेवल पर सजेस्ट किया हुआ था, 81 रुपीज़ के आसपास मल्टी बैगर एडवाइस ये साबित हुई है। ऑलरेडी मल्टी बैगर ये स्टॉक हो चुका था, लेकिन वहाँ पर सेलिंग लेवल बने हुए थे तो स्टॉक वहाँ से नीचे आ रहा था। अब मंथली चार्ट उतना अट्रैक्टिव नहीं है, बट वीकली चार्ट पे ऐसा लग रहा है कि यहाँ से एक बाउंस आना चाहिए, ठीक है, एक बाउंस यहाँ से आना चाहिए। So what I am suggesting कि भाई 135 का यहाँ पर चार्ट का स्ट्रक्चर जिस तरह से कर्व यहाँ पर दिखा रहा है ये स्टॉक, लेकिन मैं थोड़ा लोअर टाइम फ्रेम का चार्ट का स्ट्रक्चर देखता हूँ तो उतने इंप्रेसिव लेवल्स नहीं है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि अगर मैंने एडवाइस दिया तो रेंज काफ़ी बड़ी हो जाएगी, रिस्क काफ़ी बड़ा हो जाएगा। और यहाँ पर भी मैं देख रहा हूँ तो 140 रुपीज़ के आसपास थोड़ा सेलिंग मुझे दिखाई दे रहा है, 140 से 142 रुपीज़ के बीच में थोड़ा सेलिंग मुझे दिखाई दे रहा है। सो, मैं आपको क्या सजेस्ट कर रहा हूँ कि आने वाले दिनों में 130 रुपीज़ अगर आपको फिर से दिखाई देता है ये स्टॉक 130 रुपीज़, ध्यान से सुनिएगा, 5 रुपये के नीचे बात कर रहा हूँ मैं, 130 रुपीज़ के आसपास बाइंग कीजिए और फिर इस स्टॉक के अंदर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना है 126 रुपीज़ का। सो चार रुपए का रिस्क अगर आपको लेना है तो थोड़ा करेक्शन का आप वेट कीजिए और हायर लेवल पर गलती से भी लॉन्ग पोजीशन बंद बनाइएगा 140 142 के आसपास, वरना वहां पर आप ट्रैप होने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा हाई है। ठीक है, सो लोअर लेवल देखने को मिलता है, उसके बाद ही गेल के अंदर आप काम कीजिए, उसके बाद ही काम कीजिए आप, फायदा जरूर से होगा दोस्तों आपको।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।